हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि हम लोगों ने मैदानों पर बात की थी और विस्तार से चर्चा की थी हम लोगों ने। आज की इस क्लास में हम लोग पठारों के बारे में बात करेंगे। ये पठार होते क्या हैं, कितने तरह के होते हैं और इस तरह के महत्वपूर्ण पॉइंट आप लोगों को देखने को मिलेंगे और बहुत ही विस्तार से हम लोग इन क्लासों को कवर कर रहे हैं। और याद रखिए, सभी क्लासें आपकी स्टेट PCS और सिविल सर्विस को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो प्रीलिम्स का जो सिलेबस है ना, चाहे उसमें आप देखिए आपका इतिहास हो, भूगोल हो या संविधान हो, अर्थव्यवस्था हो, विज्ञान हो, सभी क्लासें आप लोगों को इस प्लेलिस्ट सूची में मिल जाएंगी और वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। और याद रखिए, एक क्लासें और भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं। आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसका सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम देखिएगा, उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर देखिएगा। अगर आपके एग्जाम में भी पठारों से, भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ये क्लासें आप लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। देखिए, मैदानों का जो उठा हुआ भाग होता है ना, जो सपाट भाग होता है, मैदान आप देखिए कि इस तरह से मैदान फैले होते हैं और मैदान का जो ऊपरी भाग उठ जाता है, उठा हुआ होता है, उसे आप लोग क्या कह देते हैं, पठार कह देते हैं, जो सपाट रहता है, समतल रहता है बिल्कुल, ठीक है। और अगर आप लोग परिभाषा लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे आप लोग, ये आप लोग लिखेंगे कि भूपर्पटी का यानी कि पृथ्वी का धरातल की विशिष्ट स्थल रूप जो अपने आसपास की जमीन से पर्याप्त ऊंचा होता है, यानी कि ये मैदानों से ऊंचे होते हैं पठार, और जिसकी ऊपरी भाग, जिसका ऊपरी भाग बिल्कुल आप देखेंगे चौड़ा होता है और सपाट होता है। और सागर तल से इनकी ऊंचाई 600 मीटर आप देखेंगे सामान्यतः लेकिन देखी जाती है। और लेकिन ऊंचाई के आधार पर ही पठारों का वर्गीकरण नहीं किया जाता है। कई पठार आप देखेंगे बहुत ऊंचे ऊंचे भी देखने को आपको मिलेंगे, ठीक है। तो जिस तरह से आप देखेंगे कि जमीन से, मैदानों से जो ऊपरी भाग उठे उठे हुए भाग होंगे समतल और सपाट, उन्हीं को आप लोग पठार कह देते हैं। देखिए इसको देख लीजिए आप लोग, ये भी पठार ही है। अगर हम लोग इनके प्रकारों की बात करें कि पठार आखिर होते कितने प्रकार के हैं, तो इसमें आप देखते हैं कि एक अंतर पर्वतीय पठार आप लोग पढ़ते हैं, जिसे अन्तरा पर्वतीय पठार भी आप लोग कह देते हैं। ये क्या होता है, तो आप देखेंगे कि इसके चारों तरफ आप देखेंगे कि आपको पठार देखने को मिलेगा, क्या पर्वत देखने को मिलेंगे, और बीच में आप लोगों को पठार देखने को मिलेगा। अब देखिए एक पर्वत श्रेणी है, एक पर्वत श्रेणी है, बीच में आप देखेंगे जो पठार होगा उसे आप लोग अंतरा पर्वतीय पठार कह देते हैं। जैसे उदाहरण के लिए आप लोग लिख सकते हैं तिब्बत का पठार। एक तरफ आप देखते हैं कि ग्रेट हिमालय आपको देखने को मिलता है, दूसरी तरफ आप लोग कुनलुन पर्वत आप लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है, अंतरा पर्वतीय पठार हो जाता है। फिर आप देखते हैं कि आपका गिरिपाद पठार देखने को मिलेगा, और ये आप देखेंगे पर्वत के जो पैरों में आप लोग कह सकते हैं ये पठार आप लोगों को देखने को मिलता है, इसे आप लोग गिरिपद पठार कह देते हैं। और यहाँ आप लोग देखिए मैदान हो सकते हैं, समुद्र भी हो सकता है। तो यहाँ आप देखेंगे इसके पर्वत से लगे हुए पठार को आप लोग गिरिपाद पठार या गिरिपद पठार कह देते हैं। इसके उदाहरण अगर आपको देखना है तो Piedmont पठार यूएसए में देखने को मिलेगा, पेंटागोनिया का पठार ये अर्जेंटीना में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी तरह का एक और आप देखेंगे गुम्बदाकार पठार। आप देखते हैं कि जब दो प्लेटें आपस में टकराती हैं, जो ऊपर उठ, उठा हुआ भाग होता है पठार के रूप में, उसे आप लोग गुम्बदाकार पठार कह देते हैं। जैसे छोटा नागपुर का पठार आप लोग देखेंगे, ठीक है। ये उदाहरण आप लोग याद रखिएगा, अगर परिभाषा आपको लिखनी होगी तो आप लोग उदाहरण के रूप में वहां लिख सकते हैं। एक आप देखते हैं कि ज्वालामुखी आप लोग पठार देखते हैं, और आप देखिए ज्वालामुखी से लावा निकल रहा है, लावा आप देखिए कि पठार के रूप में फैल जाता है, पठार के रूप में उसकी संरचना आ जाती है, तो ज्वालामुखी के द्वारा बना हुआ वो पठार है, तो उसे ज्वालामुखी पठार कह देंगे, ठीक है। एक महाद्वीपीय पठार या स्वतंत्र पठार रहता है, उसमें आप देखेंगे कि एक दो एक तरफ आप देखेंगे दोनों तरफ आपको मैदान या महासागर देखने को मिलेंगे, और बीच में जो उठी हुई ये भूमि होगी ना इस तरह की, वो आप लोगों को आपको देखने को मिलेगी पठार के रूप में। इसे महाद्वीपीय पठार या स्वतंत्र पठार आप लोग कह देते हैं, ठीक है। और बहुत सारे पठार आप लोगों को अपनी पृथ्वी पर देखने को मिलते हैं, भारत में भी आप लोग पढ़ते रहते हैं। चलिए तो आप लोगों की एक ओवरव्यू दे दिया है, अब हम लोग किताबी परिभाषा क्या कहती है उसको देख लेते हैं। तो पठार ऊंचाई, भूगर्भिक संरचना, भू आकृतिक आदि की दृष्टि से मैदान मैदान से पूर्णतः भिन्न होते हैं। ऊंचाई की दृष्टि से पर्वतों से कम ऊंचे और विस्तार की दृष्टि से देखें तो मैदानों से कम विस्तृत होते हैं। कहने का मतलब इनका यह है कि आप देखेंगे पठार पर्वतों से सामान्यतः छोटे आप लोगों को कम ऊंचे देखने को मिलेंगे और मैदानों से विस्तृत यानी कि विस्तार में बोल बात हो रही है, कम विस्तृत आपको देखने को मिलेंगे पठार, ठीक है। और मेज की आकृति का भूतल का वह सपाट स्थल खंड जिसकी ऊंचाई समुद्र सतह तल से आप देखेंगे कि 100 मीटर अथवा इससे अधिक हो उसे हम लोग पठार की संज्ञा दे देते हैं। फ्रेंच और टेवार्था ने धरातल से 500 मीटर ऊंचे भाग को पठार स्वीकार किया है। और अलग-अलग विद्वान रहते हैं, अलग-अलग आप देखते हैं कि परिभाषा करते रहते हैं। कोई कहता है कि 100 मीटर ऊपर उठे या उससे और उठे 300 मीटर, कोई कह देता है कि 500 फीट ऊपर उठे हुए जो भाग हैं उन्हें आप लोग क्या कह देंगे, ऊंचे भाग को पठार कह देंगे। परंतु पठारों की ऊंचाई के विश्लेषण से स्पष्ट होता है कि पठार किसी भी ऊंचाई का हो सकता है। अब आप देखिए तिब्बत का पठार देख लीजिए, ये तो 5000 मीटर है। कितना? 5000 मीटर। तो इसकी परिभाषा में दो बातें आप लोगों को याद रखना होगा। इसका आप देखेंगे कि ऊपरी हिस्सा जो होगा ये बिल्कुल सपाट होगा, समतल होगा, इसी को आप लोग पठार कहेंगे। ऊंचाई के हिसाब से अगर आप लोग निकालने लग जाएं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा मैदान के ऊपरी, मैदान के ऊपर उठे हुए हिस्से को ही आप लोग जो सपाट रहता है उसी को आप लोग पठार कह देते हैं। और अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा, और सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तब तो मुझे लगता है कि NCERT आप लोगों को जरूर पढ़ना चाहिए, बड़ा बेस आपका मजबूत कर देंगे। अपलेशियन का पठार आप देखते हैं कि 1000 मीटर है, कोलोरेडो का पठार 2500 मीटर है, छिंदवाड़ा का पठार ये आप देखिए 500 मीटर का है, आदि अधिक ऊंचाई वाले पठार हैं। इसके अलावा सामान्य ऊंचाई आप देखेंगे कि 100 से 500 मीटर वाले पठार भी भूतल पर आपको विद्यमान यानी कि धरती पर देखने को मिलेंगे। पठार विस्तृत सपाट शिखर वाले होते हैं और परंतु इनका तात्पर्य बिल्कुल सपाट से नहीं होता है, बल्कि इस पर नदियों द्वारा निर्मित अनेक स्थलाकृतियां विद्यमान होती हैं और इसके पार्श्विक ढाल तीव्र होते हैं। और छिंदवाड़ा पठार कन्हन और पेंच नदियां अपने अनेक सहायक नदियों के साथ प्रभावित होकर विषम प्राकृतिक दृश्य उत्पन्न कर देते हैं। यानी कि कहने का मतलब ये भी कह रहे हैं कि बिल्कुल सपाट जो है वही नहीं होते हैं कि पठार हो जाए, उन पर आप देखें कि नदियां बह रही होंगी और नदियां अनेक स्थलाकृतियां भी विद्यमान कर देंगी, बना देंगी, ठीक है। और बार वारसेस्टर ने स्पष्ट किया है कि पठार की ऊपरी सतह मैदान के समान सपाट, अत्यधिक चपटी अथवा ढलुआ, पहाड़ी युक्त कटी फटी किसी भी आकार की हो सकती है और इस प्रकार पठार की ऊपरी सतह के विषय में कुछ नहीं कहा जा सकता है। वैसे हम लोग सामान्य तरीके से सामान्य बात में कह सकते हैं कि ऊपरी सपाट जो भाग होता है ना, समतल भाग होता है ना, उसी को पठार कह देते हैं। लेकिन ये विद्वान और कुछ कह रहे हैं, ये कह रहे हैं ऐसा नहीं है कि सपाट ही हो सब कुछ। इसकी आप देखिए ढलुआ, पहाड़ी युक्त, कटी फटी, किसी भी तरह की चपटी, किसी भी तरह की आप देखें आकृति हो सकती है। ऊंचाई और ऊपरी सतह की भांति पठारों की स्थिति में भिन्नता पाई जाती है और कुछ पठार पर्वत श्रेणियों के मध्य, कुछ पठार एक और और मैदान दूसरी ओर पर्वत और कुछ पठार एक ओर पहाड़ों और दूसरी ओर समुद्र तटीय मैदानों से घिरे होते हैं। एशिया का तिब्बत, तिब्बत का पठार, ईरान का पठार, अनातोलिया का पठार पर्वत श्रेणियों के मध्य आप लोगों को देखने को मिलेंगे। संयुक्त राज्य अमेरिका का Piedmont पठार एक ओर पर्वत और दूसरी ओर आप देखेंगे समुद्र तटीय क्षेत्र से घिरा हुआ है। गिरिपद आप देखते हैं कि पठार के उदाहरण में आ जाता है। और इस प्रकार स्थिति के आधार पर पठारों के विषय में कुछ नहीं कहा जा सकता है। और पठारों की उत्पत्ति की अगर हम लोग बात करें तो पठारों की उत्पत्ति के विषय में किसी एक मत का प्रतिपादन नहीं किया जा सकता है और भिन्न भिन्न पठारों की उत्पत्ति भिन्न भिन्न प्रक्रिया और कारणों से उत्पन्न हुई है। यानी कि इनका कहने का सीधा सा मतलब यह है कि हम लोग पठारों की उत्पत्ति के विषय में कोई एक मत नहीं कह सकते हैं कि इस तरह से आप देखिए पठारों का निर्माण हुआ होगा। अलग अलग पठारों का निर्माण अलग अलग प्रक्रियाओं और कारणों से हुआ है। फलस्वरूप कुछ ऐसे मतों का उल्लेख करना अवश्य है जिनसे अधिकांश पठारों के निर्माण का बोध हो सके। और स्थलखंडों के अवतलन अथवा उत्थान की प्रक्रिया से कुछ पठारों का निर्माण होता है। यदि किसी विशाल स्थलखंड अथवा किसी भूभाग के पार्श्विक भागों का अवतलन हो जाए तब शेष बचा हुआ स्थलखंड पठार के रूप में जाना जा सकता है। और इसी प्रकार विशाल स्थलखंड के किसी एक विस्तृत भाग का उत्थान हो जाए तब वह पठार हो सकता है और इस प्रक्रिया द्वारा छोटे आकार के पठारों का निर्माण हो सकता है। भूगोल में एक और कहानी है। आप देखते हैं कि एक विद्वान साहब आते हैं, परिभाषा देते हैं, दूसरे विद्वान साहब आते हैं, उस परिभाषा को काट देते हैं। वो कहते हैं ऐसा नहीं है, उसमें कमियां निकालने लगते हैं। लेकिन इसमें यह देखा जाता है कि सबसे ज्यादा मान्यता किसकी परिभाषा को मिली हुई है। बड़े आकार वाले पठारों का निर्माण इस प्रक्रिया द्वारा संभव नहीं है और प्लेट संचलन के कारण भी पठारों की उत्पत्ति हुई है। और जब दो महाद्वीपीय अथवा एक महासागरीय और एक महाद्वीपीय प्लेट एक दूसरे की ओर गति की और गति की होंगी तब इनमें टकराव अथवा अधिक घनत्व वाली प्लेट के नीचे क्षेपण होने से ऊर्ध्वगामी लावा का प्रवाह हो, हुआ होगा और फलस्वरूप ज्वालामुखी का उद्गार हुआ होगा और इस प्रक्रिया से लावा की मोटी चादर विस्तृत भूभाग में फैलकर लावा का पठार का निर्माण कर सकती है। कहने का मतलब ये है इनका, एक प्लेट आप देख रहे हैं कि ये है, क्या है, मान लीजिए एक प्लेट है, एक प्लेट है, दोनों आप देख रहे हैं कि आपस में टकरा रही हैं। जो आप देखेंगे ज्यादा घनत्व वाली हो गई उसका निक्षेपण होगा और इस तरह से आप देखेंगे ऊर्ध्वगामी लावा का प्रवाह होगा और इसके उद्गार होगा ज्वालामुखी का और इस प्रक्रिया से लावा की मोटी चादर फैल जाएगी और उससे लावा का पठार बन जाएगा।
यह मत भी एकांगी है। इसके द्वारा केवल लावा पठारों का निर्माण की व्याख्या की जा सकती है। आप देखिए कि अलग अलग पठारों की अलग अलग तरीके से व्याख्या उनके बनने की बात कही जा रही है। पर्वत निर्माण की क्रिया से भी पठारों की उत्पत्ति होगी और इस प्रक्रिया से दो रूपों में पठारों की उत्पत्ति हो सकती है। जब पर्वतों में उत्थान की प्रक्रिया सक्रिय रहती है तब पर्वतीय क्षेत्रों की अधिकांश भाग ऊपर उठ जाते हैं, परंतु इनके निकट के भूभाग में उत्थान बेहद मंद गति से होता है और जिस कारण से ये पर्वत पर्वतों से कम ऊंचे रहते हैं और जिनको पठार पठार की संज्ञा दे देते हैं, जिन्हें आप लोग पठार कह देते हैं। पर्वत निर्माण की प्रक्रिया के फलस्वरूप यदि निर्माणकारी शक्तियां दोनों ओर कार्य करती हैं तो भूसन्नति के दोनों किनारों पर मोड़ें पड़ जाती हैं और मध्यवर्ती भाग इससे अप्रभावित रहता है। और जब पर्वत उत्थान का प्रक्रिया प्रारंभ होती है तब भूसन्नति के मध्य का समतल भाग भी पर्वत के साथ ऊपर उठ जाता है, परंतु इसकी ऊंचाई पर्वत श्रेणियों से कम होती है और इसे पठार की संज्ञा हम लोग दे देते हैं। और इस मत से केवल अंतर पर्वतीय पठारों की उत्पत्ति संबंधी समस्या का समाधान किया जा सकता है कि दोनों तरफ आप देखेंगे पठारों पर्वत बन रहे हैं, पर्वत श्रेणियां बन रहे हैं, बीच में आप देखेंगे जो पठार होगा उसी की बात हो रही है, जैसे आप लोग अन्तरा पर्वतीय पठार की संज्ञा दे देते हैं, कह देते हैं। ठीक है, अनाच्छादन की क्रिया से भी पठारों का निर्माण होता है और किसी पर्वतीय भूभाग पर यदि अपरदन क्रिया तीव्र गति से सक्रिय है तब उसका अधिकांश ऊंचाई वाला भाग अपरदित होकर निम्न हो, हो जाता है। कालांतर में पर्वत पठार के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। जो पर्वत है उस पर आप देखिए अपरदन हो रहा है और वो एक समय ऐसा आएगा कि पठार के रूप में परिवर्तित हो जाएंगे। और संयुक्त राज्य अमेरिका के अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र में इस प्रकार के अनेक पठार आपको देखने को मिलेंगे। अब सीधी सी परिभाषा आप लोग समझिए, आप लोगों को एक स्थान पर जाना है, एक मंजिल है आप लोगों की, आप लोग पांच सात लोग हैं, कोई आप देखें साइकिल से जा रहा है, कोई बस से जा रहा है, कोई कार से जा रहा है, कोई किसी और वाहन से जा रहा है, लेकिन आप देख रहे हैं कि जा एक ही मंजिल पर है, यानी कि बन पठार ही रहे हैं, उनके बनने की प्रक्रिया अलग अलग हो सकती है, तो वही हो रही है। ठीक है, कोई आप देख रहे हैं कि ज्वाला के मुखी के द्वारा बन रहा है, ज्वालामुखी से लावा के द्वारा, कोई आप देख रहे हैं कि अंतर पर्वतीय पठार बन रहे हैं उत्थान के द्वारा, कोई आप देख रहे हैं कि प्लेट टकरा रही हैं तो गुम्बदाकार बन रहा है, तो उन्हीं की बात हो रही है। अगर इस तरह से हम लोग पठारों के वर्गीकरण की बात करें तो पठारों की क्रिया, निर्माण प्रक्रिया और स्थिति, अवस्था, जलवायविक प्रभाव, आकृति आदि में भिन्नता है और फलस्वरूप पठार समूह का निर्माण हुआ है और इन्हीं के आधार पर पठारों का निम्नांकित वर्गीकरण प्रस्तुत किया जाता है। सभी पठार एक ही तरह से नहीं बने हैं। इसमें जलवायु के आधार पर आप देखें तो मरुस्थलीय पठार, दूसरा कह रहा है आर्द्र पठार और हिम पठार। फिर आप देखेंगे कि अपरदन चक्र के आधार पर तो युवा पठार और प्रौढ़ पठार, यानी कि आप नए हैं, यूथ हैं, और प्रौढ़ यानी कि बुढ़ापा आ चुका है, तो उन्हीं की अपरदन के चक्र के आधार पर बात हो रही है।
फिर आप देखेंगे कि आगे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि वृद्ध अथवा जीर्ण पठार तीसरा इसी में उच्चावच के आधार पर आप देखेंगे तो समतल अथवा गिरिप्रस्थ पठार और असमतल पठार। स्थिति के आधार पर आप देखें तो अंतरा पर्वतीय पठार, गिरिपथ पठार, महाद्वीपीय पठार और तटीय पठार की बात हो रही है। निर्माण प्रक्रिया के आधार पर देखें तो जलकृत पठार, पवनकृत पठार, मरु पठार, हिमानी पठार, अंतरा पर्वतीय पठार, गिरिपथ पठार, गुम्बदीय पठार, मिश्रित पठार आपको देखने को मिलेंगे। ये निर्माण प्रक्रिया के आधार पर बात हो रही है। और अध्ययन की सुविधा के लिए पठारों का वर्गीकरण निम्न निम्नांकित ढंग से किया जाता है और जिसके लगभग समस्त पठारों का बोध हो सकता है। इसमें आप देखेंगे कि महाद्वीपीय पठार, अंतरा पर्वतीय पठार, तटीय पठार और गिरिपथ पठार और पुनर्योनित पठार आपको देखने को मिलेगा। पठार की बात करें पठारों का वर्गीकरण तो इसमें भौगोलिक स्थिति के अनुसार आप देखेंगे अंतरा पर्वतीय पठार, गिरिपथ पठार, महाद्वीपीय पठार। और निर्माण प्रक्रिया के अनुसार देखें तो ज्वालामुखी पठार, पटल विरूपण पठार, प्रभावी जल निर्मित पठार, हिमानी निर्मित पठार यानी कि हिमानी के द्वारा जो बने होंगे, पवनकृत पठार आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आकृति के अनुसार देखें तो गुम्बदाकार पठार, विक्षेपित पठार, सोपान पठार और चौरस का पठार। जलवायु के अनुसार देखें तो शुष्क या मरुस्थलीय पठार, आर्द्र पठार और हिमाच्छादित पठार की बात हो रही है। एक बार एक बात मान लीजिएगा आप लोग, अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक्स जरूर पढ़िएगा, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा, यकीन मानिए आप, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे कि इसमें विकास अवस्था के अनुसार युवा पठार, पूर्ण पठार, जीर्ण पठार, पुनर्योनित पठार आपको देखने को मिलेगा। महाद्वीपीय पठार की बात करें तो पर्वत अथवा पर्वतीय क्षेत्रों से दूर समुद्र तटों अथवा मैदानों से घिरा हुआ अथवा एक किनारा पर्वत और दूसरा समुद्र तट से घिरा हुआ पठार महाद्वीपीय पठार कहलाता है। आपको बताया था ना, उसी की बात हो रही है। और स्पष्ट है कि पठारों की स्थिति पर्वतों से दूर अथवा निकट तथा समुद्र तट और मैदानों से संलग्न होती है। और जो पठार समुद्र तटीय हैं वे तट से एकाएक ऊपर उठे हुए होते हैं और समुद्री लहरें तटीय किनारों को यद्यपि छिन्न भिन्न कर देती हैं और तदापि इसे तटीय भागों से पृथक किया जा सकता है। और प्रायद्वीपीय भारत का पठार इसका प्रमुख दृष्टांत है। तो ये उदाहरण में आप लोग लिख सकते हैं। इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका का पठार, ऑस्ट्रेलिया का पठार, अरब का पठार, पेंटागोनिया का पठार आदि महाद्वीपीय पठार आपको देखने को मिलेगा। महाद्वीपीय पठार अधिकांशतः प्राचीनतम भूखंड हैं और इन पर पहाड़ियां, नदियां, घाटियां, अन्य अन्य लघु स्थलाकृतियां विद्यमान होती हैं। अपरदन चक्र की दृष्टि से इनमें कुछ पठार पूर्णावस्था और कुछ पठार वृद्धावस्था को प्राप्त कर चुके हैं। प्रायद्वीपीय भारत का पठार अपनी वृद्धावस्था को प्राप्त कर चुका है। प्रायद्वीपीय भारत का पठार की बात हो रही है।
और इसकी अधिकांश नदियां सामावस्था में पहुंच चुकी हैं और इसमें अरावली, विंध्याचल या विंध्यावल, पारसनाथ, राजमहल, महादेव, मैकाल, कैमूर, अजंता, नीलगिरी, नल्लामलाई आदि पहाड़ियां इनकी अवस्था इसकी अवस्था में भ्रांति उत्पन्न करती हैं। यही कारण है कि कुछ विद्वान इसे प्रौढ़ावस्था का पठार भी मानते हैं। फिर आप देखते हैं कि अंतरा पर्वतीय पठार, जो आपको बता चुका हूं कि चारों ओर पर्वत अथवा पहाड़ियों से घिरे पठारों को अंतरा पर्वतीय पठार की संज्ञा प्रदान की जाती है, जो आप लोग स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। देखिए इस तरह की बात हो रही है, इस तरफ भी पठार पर्वत, इस तरह भी पर्वत, बीच में आप देखेंगे पठार आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और ऊंचाई की दृष्टि से विश्व के सर्वाधिक ऊंचे ये पठार अत्यंत जटिल और विस्तृत होते हैं। जैसे आप लोगों को बताया ना कि जो आपका तिब्बत का पठार है सबसे ऊंचे आप लोगों को देखने को मिलेगा, विस्तार में फैला हुआ है। तिब्बत का पठार, कोलंबिया का पठार, बोलिविया का पठार, पेरू का पठार, मैक्सिको का पठार आदि इसके प्रमुख दृष्टांत हैं, उदाहरण हैं। इन पठारों की स्थिति मोड़दार पर्वतों के मध्य में है और इनका संबंध किसी न किसी रूप से इन पर्वतों की उत्पत्ति से अवश्य है और अनाच्छादन अथवा अन्य क्रियाओं के द्वारा इनकी उत्पत्ति की व्याख्या नहीं की जा सकती है। जब आप लोग अंतरा पर्वतीय पठार के बारे में बात कर रहे होंगे तो ये उदाहरण भी आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। ये आप देखिए वनडे एग्जाम में या प्रीलिम्स में भी आपसे पूछ सकता है कि आपका जो तिब्बत का पठार है किस तरह का उदाहरण है, किस तरह के पठार का उदाहरण है, अंतरा पर्वतीय पठार का। किन दो पर्वतों के बीच आपको देखने को मिलेगा, तो कुनलुन पर्वत और ग्रेट हिमालय पर्वत के बीच। यहाँ प्राय यहाँ अनुमान किया जाता है कि मोड़दार पर्वतों का निर्माण भूसन्निधियों से हुआ है और क्षेत्र संचलन से इसके दोनों ओर कठोर पिंडों का दबाव पड़ा और जिससे भूसन्निधियों के किनारों का मल्ला मलबा बलित हो गया और मध्यवर्ती भाग बलन की क्रिया से अप्रभावित रहा और जब मोड़दार पर्वतों का उत्थान होने लगा तब इन्हीं के साथ ये भी ऊपर उठ गए और यही कारण है कि इनकी स्थिति पर्वतों के मध्य काफी ऊंचाई पर है। और कोबर ने अपने सिद्धांत में मध्य पिंड की कल्पना की और इससे इस मत की पुष्टि भी की जा सकती है और साथ ही साथ तिब्बत का जो विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पठार है इस मत के मत से इसके उद्भव के विषय में अनुमान भी लगाया जा सकता है। एक आप देखते हैं गिरिपद पठार, आपको बता चुका हूं, इसे भी आप लोग देख सकते हैं। एक गिरिपद आप देखिए पर्वत है, यहाँ आप देखिए समुद्र या मैदान हो सकते हैं और ये जो फैला हुआ है ना इसी को गिरिपद पठार कह देते हैं। मैं तो इसे पर्वत के आप देखिए पैरों में पड़ा हुआ है, इसी तरह की बात कर लेता हूं। तो पर्वतों और मैदानों के संक्रमण प्रदेश अथवा पर्वतीय पाद प्रदेश में स्थित पठारों को गिरिपद पठार की संज्ञा दी गई है और इस प्रकार इस प्रकार इस पठार की एक ओर पर्वतों और दूसरी ओर आप देखेंगे मैदानों अथवा समुद्र तटों का विस्तार होता है। पेंटागोनिया का पठार, Piedmont पठार ये संयुक्त राज्य अमेरिका में देखने को मिलेंगे। इसके प्रमुख दृष्टांत हैं, उदाहरण है। इनकी उत्पत्ति के समय अनुमान किया जाता है कि संबंधित पर्वतों की उत्पत्ति के साथ साथ इनकी उसी प्रक्रिया से इनकी भी उत्पत्ति हुई। वास्तव में जब पर्वतों का उत्थान होता है तब इसके निकट का क्षेत्र भी ऊपर उठता है और बाद में संलग्न उत्थित भाग पठार के रूप में जाने जाते हैं। यही कारण इनका ढाल मैदानों अथवा समुद्र तट की ओर तीव्र होता है। एक आप देखते हैं तटीय पठार, जिन पठारों की स्थिति समुद्र तटीय प्रदेशों में होती है उसे आप लोग तटीय पठार की संज्ञा दे देते हैं और इनका एक भाग समुद्र तट की ओर खुला होता है और दूसरा भाग मैदानों अथवा पर्वतों से जुड़ा होता है। और जिन तटीय भागों का दूसरा किनारा पर्वतों से जुड़ा होता है उनका ढाल समुद्र तट की ओर तीव्र होता है और इसके विपरीत जिसका संबंध मैदानों से होता है उनका ढाल समुद्र तट की ओर मंद होता है और समुद्री लहरें अपने भीषण प्रवाह से तटीय किनारों के स्वरूप को विकृत कर देती हैं। कोरोमंडल तटीय पठार भारत इसका प्रमुख दृष्टांत है, उदाहरण है। और तटीय भाग अपने विकास की अंतिम पूर्वावस्था अथवा वृद्धावस्था में पहुंच चुके हैं। तो ये इसका भी उदाहरण दे देना। पुनर्यूनित पठार, ये क्या कह रहा है? पठार अपरदन के कारकों द्वारा तरुणा अथवा पूर्णावस्था में होता है हुआ वृद्धावस्था में पहुंच जाता है और विवर्तनिक अथवा अन्य किसी कारण से यदि उनका उत्थान हो जाता है और उस पर विद्यमान नदियों में नवोन्वेष हो जाता है तब इस प्रकार के उत्थित पठार की पुनर्यूनित पठार की संज्ञा दी जाती है। वास्तव में वृद्धावस्था के बाद पुनः तरुणावस्था में प्रवेश करना इस पठार की प्रमुख विशेषता है। जैसे आप देखिए मिसौरी पठार संयुक्त राज्य अमेरिका में आप लोगों को इसका उदाहरण देखने को मिलेगा। फिर आप देखेंगे कि भूतल पर विद्यमान पठार और मैदान महत्वपूर्ण स्थलाकृतियां हैं और इसके विषय में अतीत से वर्तमान तक बहुत अध्ययन किया जा चुका है और भौतिक भूगोल की प्रधान शाखा भू आर्कटिक विज्ञान में इसके अध्ययनों का केंद्र बिंदु है और साथ ही साथ मानव की उपादेयता को भी इनकार नहीं किया जा सकता है। जहां मैदान मानव की कृषि उत्पादन, जल प्राप्ति, आवास व्यवस्था आदि का उत्तम सुविधा उत्पन्न करते हैं, वहीं पठार खनिज संसाधनों को विपुल भंडार खोला रख, रखा हुआ है और इन्हीं की प्रदत्त सुविधाओं से मानव संस्कृति विकास की सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ता रहा है। तो खनिज की दृष्टि से आप देखेंगे कि पठार काफी महत्वपूर्ण होते हैं। पठारों का आर्थिक महत्व अगर आप लोग देखें तो इसमें पठार भू आर्थिक दृष्टि से जहां अत्यंत महत्वपूर्ण माने जाते हैं, वहीं प्राकृतिक संसाधन जिनकी उपादेयता मानव के लिए है से भी समृद्धशाली है पठार। मानव की उपयोगिता की दृष्टि से पठारों को मैदानों और पर्वतों के मध्य का स्वीकार किया जा सकता है। कृषि, यातायात और बसाव, जनसंख्या की दृष्टि से पठारों का महत्व कम पर्वतों से अधिक होता है। और वनस्पतिक आवरण और संसाधन विपुल विपुलता पठारों की अपनी मौलिक विशेषता है। पठारों का निम्नांकित महत्व है। पठार खनिज संसाधन, तो पठार खनिज संसाधन का विपुल भंडार है जिसमें लोहा हो, तांबा हो, कोयला हो, अभ्रक हो, जिप्सम हो, सल्फर, चूना पत्थर, खनिज तेल, स्वर्ण यानी कि सोना, चांदी, रेत, बहुमूल्य पत्थर, लवण, मृतिका आदि आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा। और इनका अधिकाधिक प्रयोग कर मानव अपनी आवश्यकता की पूर्ति करता है। और तथा संस्कृति को, क्या संस्कृति को आप लोग देखेंगे इसमें संस्कृति को उत्कृष्ट बनाता है और खनिज संसाधनों से समृद्ध देश अथवा क्षेत्र विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण माने जाते हैं। अब आप देखिए जिनके पास सोना होगा वो तो महत्वपूर्ण होंगे ही, जिसके पास आप देखिए कि और भी खनिज उपलब्ध हो रहे होंगे। कनाडियन शील्ड को यदि पठार माना जाए तो इसे खनिज संसाधन की दृष्टि से महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। यहाँ की सरवरी खान से विश्व का सर्वाधिक निकल का उत्पादन किया जाता है और इसी प्रकार यहाँ से स्वर्ण का उत्पादन भी अधिक होता है, सोने का। और भारत का दक्षिणी पठार भाग खनिज संसाधन की दृष्टि से अत्यंत समृद्धशाली है। बिहार, उड़ीसा, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश आदि के पठारी भागों में से लोहा, अभ्रक, मैग्नीज, बॉक्साइट, कोयला आदि का उत्पादन बेहद स्तर पर किया जाता है। तो पठारों से हमें ये भी मिलता है, लोहा हो, मैग्नीज हो, बॉक्साइड हो, कोयला हो। लोहे अयस्क की दृष्टि से मध्य प्रदेश सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। कोलार की खान कर्नाटक में आप देखिए स्वर्ण का उत्पादन होता है यहाँ। ब्राजील का पठार मैग, मैग्नीज और ऑस्ट्रेलिया का पठार सोना, दक्षिण अफ्रीका का पठार सोना, तांबा, हीरा आदि के लिए प्रसिद्ध है। ये पठारों को भी याद रखिए कि इसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और मैक्सिको का पठार खनिज भंडार के रूप में जाना जाता है और विश्व के सभी पठार किसी न किसी खनिज से समृद्ध अवश्य हैं। पठार एवं कृषि कार्य की बात करें तो पठारों की सतह ऊबड़ खाबड़ और पथरीली होती है और बेहद स्तर पर लेटेराइट तथा लाल अनुर्वरक मिट्टियां होती हैं जिनकी जल संचयन क्षमता अल्प अत्यल्प होती है और फलस्वरूप पठार किसी कार्य के लिए अनुपयुक्त होते हैं। पठारों के उन भागों में जहां पर काली मिट्टी वाले भाग होते हैं उनमें कपास, गेहूं आदि की कृषि भी की जाती है और साथ ही साथ पठारों में सिंचाई की व्यवस्था करना अत्यंत कठिन है। कुओं, नहरों, तालाबों की खुदाई करना लगभग असंभव है और यही कारण है कि भारत के मैदानी भागों में नहरों, कुओं की संख्या अधिक है और पठारी भाग में कम आपको देखने को मिलेगी। ये आप देखिए क्वेश्चंस भी पूछ लेगा कि पठारी भागों में कुओं की संख्या कम क्यों है, बताइए आप लोग। नहरों की कुओं की संख्या क्यों है? तो आप लोग बता सकते हैं कि वहां आप देखेंगे क्या रहता है, उबड़ खाबड़ रहता है और आप देखेंगे तालाब या आप देखिए कि नहरों या कुओं की खुदाई असंभव है, इसलिए आप देखें कमी देखने को मिलेगी। पठार तथा वनस्पति की बात करें तो पठार मूल्यवान वनस्पतियों से युक्त होते हैं, परंतु इन पर जलवायु का प्रभाव भी द्रष्टव्य है और आर्द्र और उष्णार्द्र प्रकार की जलवायु प्रदेशों में स्थित पठार सघन वनों से युक्त और शुष्क एवं अर्धशुष्क जलवायु प्रदेशों के पठार वनस्पति आवरण से लगभग रहित होते हैं और कुछ पठारों के पर केवल छोटी छोटी घासें पाई जाती हैं और जिनमें पशुचारण किया जाता है और सघन बल बालों बलों वाले पठारों में मूल्यवान इमारती लकड़ियां, औषधियां, लाख, गोंद आदि की उपलब्धता भी आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा इनके वृक्षों पर आधारित कागज, दरिया सलाई, कुर्सी, मेज, फर्नीचर आदि उद्योगों का विकास किया जाता है। और भारत का दक्षिणी पठार भाग वनस्पति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ से अनेक मूल्यवान लकड़ियां प्राप्त होती हैं जिनका उपयोग भवन निर्माण और विभिन्न उद्योगों में होता है।
और पठार तथा जनसंख्या की बात करें तो सामान्यतः विश्व के पठारी भागों में जनसंख्या कम देखने को मिलेगी, मैदानी भागों में आप देखते हैं कि जनसंख्या निवास करती है। परंतु पठारों के उन भागों में जहां से खनिजों का निष्कर्षण किया जाता है अथवा उद्योगों का विकास हुआ है, वहां पर जनसंख्या अधिक देखने को मिलेगी। भारत के पठारी भाग इसके प्रमुख दृष्टांत हैं। इसके अलावा कनाडियन शील्ड में भी कहीं कहीं पर जनसंख्या का घनत्व देखे। वास्तव में पठारों का अधिकांश भाग सघन जंगलों से युक्त ऊबड़ खाबड़ और पथरीला होता है, जिस कारण जनसंख्या के विकास की संभावना बहुत कम होती है, लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगी। पठार तथा यातायात की बात करें तो पठारी भागों में यातायात के मार्गों, रेल तथा सड़क मार्गों का विकास बहुत कम आपको देखने को मिलेंगे। अब आप देखिए ऊबड़ खाबड़ हैं तो कहाँ से यातायात रोड बन पाएंगे। केवल समतल, केवल आप देखेंगे समतल पठारी भागों में यातायात के साधनों का प्रचुर विकास हुआ है और वर्तमान युग में मानव का क्रियाशील गुण पठारों पर भी यातायात मार्गों का जाल बिछा दिया है। पठारी भागों को मैदानी और पर्वतीय भागों से जोड़ दिया है। इसके बावजूद यहाँ पर यातायात के साधनों का विकास मैदानों से कम है और पर्वतों से अधिक हुआ है। यहाँ एक आप देखेंगे पठारी तथा जलवायु, तो पठारों की जलवायु में उनकी स्थिति के अनुसार भिन्नता भी पाई जाती है। पेंटागोनिया जैसी शीत पठार की जलवायु कष्टकर है। दक्षिणी प्रायद्वीपीय पठार की जलवायु गर्म होती है। जलवायु की संरचना का वनस्पतियों अनुकरण करती हैं और फलस्वरूप जलवायु की भिन्नता के कारण पठारों पर मनुष्य की आर्थिक क्रियाएं भिन्न होती हैं यहाँ, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेंगी। पठार की बात करें तो पठार की ऊंचाई पर्वत तथा मैदानों के मध्य होती है। फ्रेंच तथा टिवार्था ने 500 मीटर से अधिक ऊंचे भूभाग को पठार कहा है। पठारों का विभाजन देखें तो भौगोलिक दृष्टि स्थिति के अनुसार, ये आपको पहले भी बता चुका हूँ, निर्माण की प्रक्रिया के अनुसार, आकृति के अनुसार, जलवायु के अनुसार, विकास की अवस्था के अनुसार किया जा सकता है। और इसमें भौगोलिक स्थिति के अनुसार आप करेंगे तो अंतर पर्वतीय पठार, गिरिपथ पठार, महाद्वीपीय पठार होंगे। निर्माण प्रक्रिया के अनुसार बताएंगे तो ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित पठार, पटल विरूपण पठार, प्रवाही जल निर्मित पठार, हिमानी निर्मित पठार, पवनकृत पठार। आकृति के अनुसार देखें तो गुम्बदाकार पठार, विक्षेपित पठार, सोपानाकार पठार, चौरस पठार। जलवायु के अनुसार देखें तो शुष्क अथवा शुष्क या मरुस्थलीय पठार, आर्द्र पठार, हिमाच्छादित पठार। विकास की अवस्था के अनुसार देखें तो युवा पठार, पूर्ण पठार, जीर्ण पठार, पुनर्युवित पठार आपको देखने को मिलेंगे इसमें। अब आप लोग दुनिया के कुछ महत्वपूर्ण पठार देख लीजिएगा, ठीक है, और इन्हें याद रखिएगा, इनसे डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेगा। ये आप देखेंगे, ये आप लोगों को दिख रहा है, ये आप देखिए कि उत्तरी अमेरिका है, ये दक्षिणी अमेरिका है, ये आपका यूरोप है, ये एशिया है, ये अफ्रीका है, ये आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया आप लोगों को दिख रहा है। एक बार आप लोग यहाँ पृथ्वी को देख लीजिए।
देखिए ये आप देखेंगे हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप सभी जानते हैं कि भारत आप देखते हैं कि एशिया में देखने को मिलता है। यहाँ से आप लोग जाएंगे तो ये यूरोप देखने को मिल जाएगा, ये पूरा एशिया फैला हुआ है। यहाँ आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, यहाँ आप देखेंगे कि आपका यूरोप हो गया, नीचे आप देखेंगे कि अफ्रीका महाद्वीप हो गया, ये आप देखेंगे उत्तरी अमेरिका और नीचे आप देख रहे हैं दक्षिणी अमेरिका आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इन्हीं की बात हो रही है और इन्हें मैं इसीलिए कहता हूँ कि भूगोल को जब भी आप लोग पढ़ते हैं उसे आप लोग map का सहारा लेकर पढ़ा करिएगा। और एक बात याद रखिए, वर्ल्ड विश्व भूगोल के नाम से आप देखिए एक प्लेलिस्ट सूची बनी होगी, पूरा विश्व का भूगोल पढ़ाया गया है आपका map का सहारा लेकर। उसे अगर आप लोग कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत सारा कवर आपका हो जाएगा जियोग्राफी और आसान रहेगा आपको। तो इसमें उत्तरी अमेरिका में अगर हम देखें तो आप देखेंगे कि अलास्का या यूक्रान पठार आपको ये देखने को मिल जाएगा। कौन सा? ये ऊपर उत्तरी अमेरिका में। और यहाँ और यहाँ अगर आप लोग एक बार पृथ्वी को भी यहाँ आप लोगों को बता देता हूँ, इससे मालूम चलेगा आपको कि कहाँ कौन से देश की बात हो रही है। यहाँ आप देखिएगा एक कनाडा की बात हो रही है, ठीक है, ये पूरा कनाडा आप लोग देख रहे हैं ना, फैला हुआ है ना। और फिर आप देखेंगे कि कोलंबिया का पठार, ये आप लोगों को कोलंबिया का पठार दिखाई दे रहा है। और फिर इसके नीचे आप देखेंगे ग्रेट बेसिन का पठार, फिर आप देखेंगे कोलोराडो का पठार, ये आप देखेंगे ओजार्क का पठार, ये आप देखेंगे पीडमांड का पठार, और ये आप देखेंगे चियापास का पठार। क्या? चियापास का पठार। अब आप एक, एक बार देखिए, देखिए यूनाइटेड किंग स्टेट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा यहाँ, ठीक है। तो उत्तरी अमेरिका की ही पठारों की बात हो रही है। फिर नीचे आइए आप लोग, यहाँ आप लोगों को गुआना का पठार, फिर आप देखेंगे बोलीविया का पठार, यहीं आपको दक्षिण अमेरिका पहुंच चुके हैं आप लोग। फिर आप देखेंगे कि आपका मांटो गासो का पठार आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। फिर आप देखेंगे कि ये आपका बोर बोर में बोरेमा का पठार है, ये आप देखेंगे ब्राजील का पठार है, ये आप देखेंगे पेंटागोनिया का पठार आपको देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से आप लोग यहाँ आप लोग देखिए, आप लोग दक्षिण अफ्रीका में चाहिए, ये आप देखेंगे आप लोगों को दिख रहा है वाई का पठार, किसका? वाई का पठार, ये अफ्रीका महाद्वीप की बात हो रही है। फिर आप देखेंगे कि उबांगी पठार, फिर आप देखेंगे कि ये अदामावा का पठार, ये आप देखेंगे कि अबीसीनियाई का पठार, ठीक है, और लीबियाई का पठार, आहागार का पठार, और ये आप देखेंगे तसली का पठार आपको देखने को मिलेगा। ऊपर अगर आप लोग यहाँ देखेंगे तो मैसदा का पठार यूरोप में आप लोग देखते हैं। और इस तरह से आप लोग यहाँ आ जाइए और यहाँ आप लोग देखेंगे ये आपका एशिया है, यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा ईरान का पठार, ये एशिया माइनर, और यहाँ ऊपर अगर आप जाएं तो मध्य साइबेरिया पठार, मंगोलिया का पठार आपको दिखाई दे रहा है, पामीर तिब्बत का पठार आपको दिखाई दे रहा है, फोर्ट पोट पोटदार पोतावर पठार आपको देखने को मिलता है। यहाँ आप देखिए दक्कन पठार भारत में ही, छोटा नागपुर का पठार भारत में ही। ये आप देखेंगे मेघालय का पठार आपको देखने को मिल रहा है। ये आप देखेंगे सान का पठार, ये आप देखेंगे कुरात का पठार, ये आप देखेंगे तकला मकान पठार आपको देखने को मिलेगा। यही आप लोग दक्षिण किसमें ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में जाएंगे तो किम्बरली का पठार आपको देखने को मिलेगा। तो ये हो गए आपके प्रमुख पठार हो जाते हैं, इनकी कहानी खत्म हो जाती है आपकी। क्या हो जाती है? कहानी खत्म हो जाती है। तो इनके बारे में भी आप लोग अनातोलिया का पठार आप देख लिया होगा यहाँ। चलिए, तो ये प्रमुख पठार आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है कि किसी भी तरह से आपके इन पठारों से क्वेश्चंस पूछ लें। पेंटागोनिया की जो पठार की हम लोग बात करते हैं ना, ये आप देखिए दक्षिण अमेरिका में आप लोग देखने को मिल रहा है। यहाँ आप लोग जाएंगे तो देखिए अर्जेंटीना आप लोगों को देखने को मिलेगी। यहीं आप लोगों को देखिए अर्जेंटीना है, ये आप देखेंगे चिली फैला हुआ है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। पेंटागोनिया का पठार, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, डायरेक्ट ही पूछ लेता है। इनमें तो इसी तरह के क्वेश्चंस ही पूछता है। पेंटागोनिया का पठार आपको दक्षिण अमेरिका में देखने को मिलेगा, जो अर्जेंटीना और चिली द्वारा साझा किया जाता है। यानी कि एक तरफ आप देखेंगे अर्जेंटीना और दूसरी तरफ आप देखेंगे चिली आप लोगों को देखने को मिलती है। और इस तरह से आप देखेंगे कि पठार वाले टॉपिक की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। अगली क्लास में हम लोग झीलों के बारे में बात करेंगे। जो झीलों के बारे में आप लोग पढ़ते हैं ना, प्रीलिम्स में खासकर क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं अच्छी खासी संख्या में, कई बार आप देखते हैं वनडे एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, तो उन्हीं पर हम लोग बात करेंगे अगली क्लास में। और आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग नीचे ज़रूर बताइएगा। और सुझाव हुआ करे तो ज़रूर बताया करिएगा, क्योंकि वो सुझाव मेरे लिए मायने भी रखता है आपका।